अलेकुम दिस शिबाज अली एंड वेलकम यूट्यूब चेनल शिकार विपिस इक सकेट में तो कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब ठीक होंगे आज का जो हमारा लेक्टर एवो किलाउस मेट्रिक्स है चैप्टर नबर 5 से लेक्टर नबर 10 है फैक्टर्स ऑन विच जो है वो किन-किन फैक्टर के डिपेंड करती है हमने पिछले लेक्टर के अंदर पढ़ा था कि किसी भी कैपेस्टर की वह कितनी चार्ज जो है अपने अंदर रिस टेटा करता है ठीक है तो उसकी कंस्ट्रक्शन कुछ ऐसे होती है यहां पर दो मैटल प्लेश होते हैं यह सरी हमने जो हैं धिया हुआ है। है। यहां पर और एक मैं प्रेक्ट के ऊपर जो हैं दोनों के जर्मियान जो है दिश्टंस है मतलब दो प्लेसर के घरमिया प्लेसर के जो डिस्टंस एंसको हमने जो है वो दी कि लिया को हमने जो है युद wygląda किया हुआ है यह बी ए के बढ़ते हैं कि मतलब यह क्यें कैपेस्टर की ये कि अधैकर पर消ूंद करती है तो द्यर्ण समगारण यहां पर आप देख सकते हैं मैंने लिखे हुए है Capacitance depends on following factors अब वो कौन से factors है पहला factor है area of the plate यहां पर कहता है Capacitance increases if area of the plate increases मतलब पहला जो factor है वो area of the plate है मतलब कह रहा है कि Capacitance जो है वो increase होती है अगर आप plates का area जो है वो भी बढ़ा दे तो यहां पर भी लिखा हुआ है Capacitance is directly proportional to that area आपको figure में समझाते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो area है इसका अब जितना area आप बढ़ाएंगे ठीकि उतनी ज़्यादा charges जो है इन पर develop होगी उतनी ज़्यादा Capacitance बढ़ेगी मतलब in order to increase the capacitance of a capacitor you need to have a large area तो आपको area जो है वो large रखना पड़ेगा अगर आपको किसी भी capacitor की capacitance जो है वो बढ़ानी है उसके बाद जो है दूसरा जो factor है वो है distance between the place अब distance between the place के बारे में कहा जाता है कि capacitance increases if the separation distance between the place decreases इसका मतलब यह हुआ कि दो place के दर्मियान में जो distance है वो आप जितना बढ़ाएंगे उस capacitor की capacitance उतनी कम होगी यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि capacitance is inversely proportional to the distance अब कैसे यहाँ पर आप फिगर में आपको समझाते हैं यहाँ पर आप देखें कि इन दोनों के दर्मियान में यह जो distance है अब यहाँ पर जितना यह distance आप बढ़ाएंगे दो place के दर्मियान में उतनी capacitance कम होगी क्यूं होगी यहाँ पर देखें इनके दर्मियान में होती है electric field ऐसे है यह electric field होती है ठीके positive से negative की तदफ electric field होती है अब जितनी electric field strong होगी उतनी जो charges develop होगी वो ज्यादा होगी एक दूसरे को attract करेंगे अब जैसे ही आप separation बढ़ाएंगे इनके दर्मियान में electric field जो होगी वो कम होती जाएगी अब electric field जब कम होगी तो definitely जो है charges जो stored होंगी plates के उपर वो भी कम होगी तो इसी वजह से यह distance आप जितना कम रखेंगे उतनी जो charges ज्यादा develop होगी hence campus sense will increase ठीके last factor जो है वो है dielectric constant ठीके जिसे epsilon r से भी जो है denote किया जाता है actual में यह होता है permittivity of the medium ठीके पहले आपको यह factor जो है पढ़ाते हैं उसके बाद समझाते हैं तो इसमें कहा जाता है capacitance increases if insulating medium of high dielectric constant is used अब यहां पर कहता है कि capacitance बढ़ेगी अगर आप जो है insulating medium जो है या फिर डाइलेक्टिक जो है वो ज्यादा constant वाला इस्तेमाल करेंगे यहां पर कहता है capacitance is directly proportional to the epsilon r या फिर permittivity of the medium कैसे आपको समझाते हैं यहां पर आप देखें कि इनके दर्मियान में कुछ भी नहीं है पर अगर यहां पर हम कोई भी insulating medium जो है पुट करेंगे ठीके कोई भी insulating medium है तो उससे जो है capacitance बढ़ेगी हर एक insulating medium का मतलब डाइलेक्ट्रिक का एक constant number होता है जितना डाइलेक्ट्रिक constant ज्यादा होगा capacitance उतनी बढ़ेगी अब जैसे कि आप इसके देख सकते हैं कि कुछ materials दिये हुए हैं और उनके डाइलेक्ट्रिक भी है यहां पर वैक्यूम है जिसका डाइलेक्ट्रिक 1 है एयर है उसका डाइले डाइलेक्ट्रिक constant है वो 78.5 है ठीक है मतलब यह constant temperature पे 25 degrees अब जैसे ही आप देखते हैं कि डाइलेक्ट्रिक constant का value जो है वो increase होता है आपकी जो capacitance होगी वो भी बढ़ेगी ठीक है तो यह तीन factors है जिन पर depend करती है पहली तो area है मतलब area बढ़ाएंगे तो capacitance बढ़ेगी distance से between the plates मतलब distance जितना बढ़ाएंगे उतनी capacitance degrees होगी तीसरा है जो है dielectric permittivity of the medium मतलब यहां पर अगर आप dielectric put करेंगे between two plates तो उससे जो है capacitance बढ़ेगी जितना dielectric constant का value ज्यादा होगा उतनी capacitance भी बढ़ेगी तो उमीद है आज का जो lecture है जो कि factors on which capacitance depends आपको बहुत ही अच्छे तरीकी से समझ में आ रहा होगा फिर दी कोई question या query रह गई तो आप comment section पूछ सकते है इंशाल्ला we'll meet you in the next lecture thank you very much